नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं Mi Media News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। दिल्ली सरकार ने लिया बड़ा फैसला, अब 13 November यानी आज से नहीं लागू होगा ऑड एवन फार्मूला, जिसको लेकर पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा, वायु गुणवत्ता में सुधार के कारण फिलहाल इसको पोस्टपोन्ड किया गया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन आज व्हाइट हाउस में एक बैठक के लिए इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो की मेजबानी करेंगे। इस दौरान दोनों नेता अन्य मुद्दों के अलावा स्वच्छ ऊर्जा तरीकों को अपनाते रहने, आर्थिक समृद्धि को आगे बढ़ाने तथा क्षेत्रीय शांति एवं स्थिरता को बढ़ावा देने पर चर्चा करेंगे। दिवाली पर जहां हर ओर खुशियों का माहौल था, वहीं मथुरा के पटाखा बाजार में आग लगने के कारण 18 दुकानें जलकर खाक हो गया। आसपास में दिखा हड़कंप। उधर गाजियाबाद के नंदग्राम में भी आग लगने से लोगों में हड़कंप मच गया, जहां मौके पर दमकल की कई गाड़ियां पहुंचकर आग पर काबू पाया। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की बड़ी पुत्रवधू का हुआ निधन, आज अंतिम संस्कार में पहुंचेंगे कई दिग्गज हस्तियां। दीपावली पर मनीष सिसोदिया के परिवार वालों के साथ दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने मनाया दीपावली। वहीं पत्नी सुनीता संग आप सांसद संजय सिंह के घर भी गए। खबर है कि अगर केजरीवाल भी जेल जाता है तो अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल को दिल्ली के सीएम बना सकते हैं। पंजाब के अमृतसर स्थित स्वर्ण मंदिर में दीपावली और बंदी छोड़ दिवस के अवसर पर जोरदार उत्सव दिखा। इस अवसर पर स्वर्ण मंदिर के ऊपर जोरदार पटाखे जलाए गए और जमकर आतिशबाजियां की गई। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज़ को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो अभी लाइक कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। आज छत्तीसगढ़ के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जहां वे मुंगेली और महासमुंद में बड़ी चुनावी सभा को संबोधित कर बीजेपी के पक्ष में लोगों से वोट देने की अपील करेंगे। क्रिकेट वर्ल्ड कप में भारतीय टीम की जीत का सिलसिला जारी है, जहां दिवाली की खुशी के साथ ही भारत ने अब अपने आखिरी ग्रुप मुकाबले में नीदरलैंड को 160 रनों से हरा दिया। भारतीय टीम की यह लगातार 9वीं जीत रही। भारतीय टीम अब न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबला खेलेगी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आज राजधानी भोपाल में कांग्रेसी सांसद राहुल गांधी 2 घंटे तक रोड शो करेंगे। वहीं 3 विधानसभा सीटों में घूमकर प्रत्याशियों के पक्ष में वोट मांगेंगे। देश के कुछ राज्यों में आज गोवर्धन पूजा और अन्नकूट महोत्सव मनाया जाएगा, जहां अधिकतर राज्यों में वहीं अधिकतर राज्यों में कल 14 November को यह महोत्सव मनाया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज मध्य प्रदेश के चाचौरा विधानसभा के वीनागंज एवं राघोगढ़ में भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। बता दें कि यहां 17 November को वोटिंग होनी है। दिल्ली एनसीआर में आज मनाया जाएगा विश्वकर्मा डे। यह दिन मशीनों के प्रति कृतज्ञता जताने के लिए मनाया जाता है। इस दिन मशीनों की पूजा की जाती है और जीवन को आसान और सरल बनाने वाले मशीनों के प्रति आभार जताया जाता है। जम्मू कश्मीर के पुंछ में रविवार को देर शाम तेज रफ्तार वाहन के दुर्घटनाग्रस्त होने से 10 लोग घायल हो गए। यह वाहन पुंछ सेक्टर से बांदी चेचियान गांव की ओर जा रहा था, जहां सभी घायलों को पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिनकी हालत स्थिर बताई जा रही है। पश्चिम बंगाल में दीपावली के साथ ही काली पूजा की भी धूम चल रही है, जहां जगह जगह काली माता के पंडाल लगाए गए हैं। वहीं श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी जा रही है। आईआईटी बॉम्बे के कुछ स्टूडेंट ने कथित तौर पर फिलिस्तीनी आतंकवादियों के समर्थन में बोलने के लिए एक प्रोफेसर और एक गेस्ट टीचर के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है, जहां हमास आतंकियों का गुणगान किया जा रहा था। पाकिस्तान के जेल से रिहा हुए 80 मछुआरे पहुंचे अपने अपने घर, जहां गुजरात के रहने वाले सभी मछुआरे जब घर पहुंचे तो दीपावली की डबल खुशियां दिखी। राजस्थान पुलिस की सीआईडी क्राइम ब्रांच ने प्रदेश के टॉप 10 बदमाशों में शामिल वरुण चौधरी को गिरफ्तार किया। बताया जा रहा है कि चौधरी युवा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष विक्रम शर्मा के हत्याकांड में शामिल था। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने मनाया दीपावली उत्सव, अपने आवास पर की पूजा अर्चना और दिए जलाकर लोगों से प्रदूषण मुक्त दीपावली मनाने की अपील की। उत्तराखंड टनल हादसे पर पीएम नरेंद्र मोदी ने ली जानकारी, केंद्रीय एजेंसियों को दिया सहयोग करने का निर्देश। झारखंड के जमशेदपुर में एक व्यक्ति बीमा कंपनी से अपने परिवार के लिए 15 लाख रुपए का बीमा करा चुका था। वहीं 8 साल से प्रीमियम भी दे रहा था, जहां अपने बेटे के बीमार होने पर कैशलेस स्कीम की वजह से वह निश्चित होकर अपने बेटे का इलाज बेंगलुरु स्थित नारायण हृदयालय में कराया। जब अस्पताल से डिस्चार्ज कराने का समय आया तो बीमा कंपनी ने भुगतान करने से मना कर दिया और कहा कि आपने बीमा कराते वक्त अपने बेटे के बारे में ये नहीं बताया था कि उसे श्वास की बीमारी है। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम कमलनाथ के बयान पर केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किया पलटवार, कहा बीजेपी ने जो कहा था वो करके दिखाया।
आज से हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला नरवाना में जीत की उड़ान भरेंगे मानव परिंदे, जहां पैराग्लाइडिंग प्री एक्यूरेसी कप की होगी शुरुआत। सुल्तानपुर में दीपावली के पावन पर्व पर अखंड नगर थाना प्रभारी निरीक्षक रवि कुमार सिंह ने पेश की मानवता की मिसाल, गरीब परिवारों को मिठाई के साथ अन्य सामग्रियां देकर मनाई दीपावली। तो ये थी आज की ताजा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।